गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और होपफुली सब कुछ अच्छा होगा। लेकिन UMraan MALIK, इनका नाम जब भी आप लोग सुनते होंगे एक चीज याद आती होगी कि 2022 आईपीएल में इन्होंने कोहराम मचा दिया था। आज भी रिकॉर्ड है भारत की तरफ से सबसे तेज गेंद फेंकने का जो रिकॉर्ड है आईपीएल में वो UMraan MALIK का है। एक सौ सत्तावन किलोमीटर की रफ्तार से इन्होंने गेंदबाजी की थी। पूरी तरीके से देखा जाए तो भौकाल मचा दिया था UMraan MALIK ने। और उसके बाद भारतीय टीम में इनको खेलने का मौका भी मिला, डेब्यू भी उन्होंने किया और जब मौका मिला आयरलैंड के खिलाफ में तब इनका परफॉर्मेंस भी ठीक-ठाक रहा। लेकिन अचानक ही चीजें बदल गईं और UMraan MALIK बड़े महंगे गेंदबाज साबित होने लग गए। फिर भारतीय टीम में उनका चयन नहीं हुआ, उसके बाद उसके बाद फिर इंजरी भी हो गई, तमाम चीजें बदल गई। मतलब कहा जाता ना कि जब चीजें आपके कंट्रोल में ना हो तो फिर बहुत मुश्किल हो जाती है। इंजरी हो गई, फिर भारतीय टीम में इनका चयन नहीं हुआ। और अब UMraan MALIK ने एक इंटरव्यू दिया है जहां पर कि उन्होंने बवाल मचा दिया है, खुल करके अपने दिल की बात कही है कि उनके साथ में गलत हुआ। क्या UMraan MALIK के साथ में गलत हुआ, किस तरीके से उन्होंने तैयारी की थी, भारतीय टीम में कब उनका चयन होगा, किस तरीके से अब तैयारी कर रहे हैं और किस सीरीज में UMraan MALIK की वापसी हो सकती है, इन तमाम चीजों को लेकर के मैं ये वीडियो बना रहा हूं। और आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया दोस्तों तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। UMraan MALIK ने एक इंटरव्यू दिया है जहां पर उन्होंने कहा कि भाई मेरे साथ गलत हो गया, लोगों को लगता है कि मेरा फॉर्म बहुत खराब है लेकिन मेरे साथ गलत हुआ है। गलत क्या हुआ है सबसे पहले आप सुन लीजिए। उन्होंने कहा कि देखिए मैंने पूरी तैयारी की थी इस सीजन, मतलब कि 2024 के बारे में वो कह रहे हैं कि मैंने पूरी तैयारी की थी, लेकिन चूंकि मैं कश्मीर से खेलता हूं, जम्मू कश्मीर से खेलता हूं, वहां पर मौसम इतना खराब था कि डोमेस्टिक मैचेस ज्यादातर हो ही नहीं पाए और उसकी वजह से मैं क्रिकेट ज्यादा खेल ही नहीं पाया। यानी कि उनका कहना है कि मैं तो पूरी तरीके से तैयारी कर चुका था, लेकिन मेरे साथ गलत ये हुआ कि भाई मौसम ही कश्मीर का ठीक नहीं था, बहुत ज्यादा ठंड पड़ रही थी जिसकी वजह से मैचेस हुए नहीं और मैं अपना रिदम खो बैठा। मतलब जो मैंने तैयारी की थी वो मैच में निकालता तो ज्यादा बेहतर होता, लेकिन मैचेस खेलने का मौका मिला नहीं। फिर उन्होंने कहा कि मैंने आईपीएल के लिए जम करके तैयारी की, खूब मेहनत की थी आईपीएल में, लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद ने मुझे ज्यादातर मैचेस दिए नहीं। हालांकि UMraan MALIK ने नाम नहीं लिया, लेकिन ऑब्वियसली बात है उसी टीम से खेलते हैं तो ज्यादातर मैचेस खेलने का मौका ही नहीं मिला, क्योंकि कॉम्बिनेशन जो है वो पैट कमिंस एक तेज गेंदबाज आ गए थे। इसके अलावा वो तीन-तीन फॉरेन के बल्लेबाज खिला रहे थे, जिसमें कि ट्रेविस हेड थे, इसके अलावा हेनरिच क्लासेन थे, एडन मार्करम को वो खिला रहे थे और इंडियन गेंदबाजों में भुवनेश्वर कुमार थे, टी नटराजन उनके पास में थे, तो इसीलिए उन्होंने UMraan MALIK की तरफ देखा नहीं। लेकिन UMraan MALIK जो हैं वो पूरी तरीके से तैयार हैं भारतीय टीम में वापसी करने के लिए। एक बड़ा स्टेटमेंट UMraan MALIK ने दिया है। उन्होंने कहा कि अब अगर मैं भारतीय टीम में खेलूंगा तो अब आपको लगेगा कि यार ये तो बिल्कुल ही बदला हुआ गेंदबाज है, क्योंकि मैं काफी समय मैंने बिताए हैं नेट्स पर, और जो कमियां थी उसे मैंने ख़त्म किया है, उसे मैंने जड़ से निकाल करके फेंका है और अब मैं नई गेंद के साथ भी गेंदबाजी करता हूं, यानी कि जो नई गेंद होती है उसके साथ में उसी रफ्तार से गेंदबाजी करता हूं और मैं स्विंग की तलाश कर रहा हूं, क्योंकि अगर उस रफ्तार के साथ में मुझे स्विंग मिल जाएगा तो फिर बल्लेबाजों के लिए खेलना मुझे बहुत मुश्किल होगा। और मैं उसके लिए लगातार मेहनत कर रहा हूं, लगातार मैं स्विंग हासिल करने की कोशिश कर रहा हूं। कई नई चीज़ें मैंने सीखी है। UMraan MALIK ने कहा कि मैं नई गेंद के साथ यॉर्कर डालने की कोशिश कर रहा हूं ताकि मैं तरह तरह की, एक तरीके से कहा जाए कि अपने आर्सेनल में तीर रखूं, ताकि जब भी बल्लेबाज को मुझे परेशान करने की ज़रूरत हो मैं एक से बढ़कर के एक गेंद डाल सकूं। लेकिन उमरान का कहना है कि मैं एक बेहतर गेंदबाज बन करके आ रहा हूं, इसमें कोई शक नहीं है। हालांकि UMraan MALIK थोड़े से इकोनॉमिकली महंगे रहे थे। कुल मिलाकर के ओडीआई मैचेस की बात करें तो 10 मैचेस उन्होंने खेले, 13 विकेट निकाले भारत के लिए और तीस दशमलव छः नौ का इनका कुल मिलाकर के एवरेज और छः दशमलव पाँच चार का इकॉनमी। टी ट्वेंटी में 8 मैचेस में 11 विकेट हैं, 22 का इनका एवरेज है, लेकिन इकॉनमी दस दशमलव चार आठ का है। यही परेशानी है, बहुत ज़्यादा रन दे देते हैं। लेकिन भरोसा जताया है UMraan MALIK ने कि मैं जोरदार तरीके से कम बैक करूंगा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में जो मैचेस होंगे भारतीय टीम के टेस्ट मैचेस, वहां पर क्या UMraan MALIK को मौका मिलेगा? मयंक यादव भी एक बहुत अच्छे विकल्प हैं, तो देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन अच्छी बात है कि मेहनत कर रहे हैं, भरोसा है और कह रहे हैं कि वो बेटर गेंदबाज बन करके आए हैं। तो SPORTS TALK की तरफ से UMraan MALIK को ऑल the best और आइए और फिर से तहलका मचा दीजिए। लगातार बने रहे SPORTS TALK के साथ में।